हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे से होंगे। बच्चों, आज मैं कुछ आपको class 11th के बारे में डिस्कशन करूँगी। बच्चों, जैसे कि आपको पता है कि इस वर्ष हमारी जो बुक्स हैं वो चेंजेस हो चुकी हैं। आपको मालूम है कि आपकी हिंदी english की बुक इस बार mp board के बच्चों के लिए चेंज कर दी गई हैं। तो बच्चों, इस बार हमें दो बुकें मिलेंगी। english subject की यदि हम बात करें तो english subject में भी हमें दो बुक्स मिलेंगी जिनको हमें साल भर के लिए अध्ययन करना पड़ेगा। ये core course बुक होंगी और NCERT की बुक्स होंगी जिनका अध्ययन हमें करना पड़ेगा। जो हमारी फर्स्ट बुक है बच्चों वो है Hornbill. Hornbill के बारे में मैंने इसका फर्स्ट चैप्टर आपको पहले बता दिया है class 11th के लिए। जो हमारी दूसरी बुक है इसे भी हमें तैयार करना है। ये भी हमारी core course बुक है जिसका नाम है Snapshots. तो बच्चों, ये दो बुकें आपको साल भर अध्ययन करना पड़ेगा। लास्ट ईयर हमें सिर्फ text book plus work book मिलती थी, परंतु इस बार बुक्स में चेंजेस हुआ है। तो इस बार class 11th के स्टूडेंट्स के लिए जो mp board में इस साल स्टडी कर रहे हैं तो उनको दो बुक से अध्ययन करना पड़ेगा, जिसका फर्स्ट बुक रहेगा Hornbill और सेकंड बुक रहेगा Snapshots. ये एक English सप्लीमेंट्री रीडर बुक रहेगी फॉर class 11th के लिए, और जो आपकी Hornbill बुक रहेगी वो टेक्स्ट बुक रहेगी फॉर class 11th के लिए। दोनों ही core course बुक रहेंगी। तो बच्चों, ये आपको मालूम होना चाहिए कि आपकी english की बुक्स में इस वर्ष परिवर्तन है। ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। Thank you.